कि iPhone 13 का प्राइस ड्रॉप कब होगा और क्या अभी iPhone 13 परचेज करना सही होगा? तो क्या हाल है मेरे भाइयों के? सब बढ़िया है ना? मंथ एंड है, अप्रैल एंड हो रहा है, फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे सेल स्टार्ट हो गई है। इवन सेल का नाम भी यही है, Flipkart month end mobiles fest. मुझे पता है मंथ एंड में वैसे काफ़ी सारे भाइयों की सैलरी ऑलमोस्ट अब तक ख़त्म हो चुकी होगी, लेकिन सेल भी इसी टाइम पे आई है, तो कुछ क्रेडिट कार्ड या कुछ जुगाड़ करके आप चाहे तो फ़ोन्स परचेस कर सकते हो। और मैंने आपके काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पिक करे हैं और इन सवालों से बेसिकली आप सबकी ही हेल्प हो जाएगी। जो भी आपकी प्रायोरिटीज है उसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर पाओगे कौन सा स्मार्टफोन लेना है। तो इस बार ना सेल के अंदर मैं एक एक डिवाइस उठा के आपको नहीं बताने वाला कि कौन सा फ़ोन सही रहेगा। थोड़ा नॉर्मली मैंने कुछ फ़ोन्स पिक करे हैं, उसके बारे में बात कर लेता हूँ। उसके बाद जब क्वेश्चंस पूछूंगा तो आपको एक प्रॉपर आइडिया मिल जाएगा कि आपके लिए कौन सा फ़ोन सही रहेगा। गाइस, टेन थाउजेंड रुपीज़ से कम के बजट में मैं नॉर्मली आपको कोई फ़ोन रिकमेंड नहीं कर पाता था, जबकि आपके सवाल बहुत ज़्यादा आते थे कि बेस्ट ओवरऑल एक फ़ोन बता दो टेन थाउजेंड के अंडर। इस सेल के अंदर फ्लिपकार्ट में मुझे एक डिवाइस मिला है जिसका नाम है इन्फिनिक्स नोट 11। इस फ़ोन का ना मैंने रिव्यू करा ना मैंने टेस्ट करा है, बिकॉज फ़ोन्स होते हैं बहुत ज़्यादा और सबको मैं टेस्ट नहीं कर पाता। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता दूं इसमें जो प्रोसेसर मिलता है वो मीडियाटेक हीलियो जी एटी एट मिलता है। डिसेंट परफॉर्मेंस आप इस फ़ोन से एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा गेमिंग, यार गेमिंग वैसे भी दस हज़ार के कौन से फ़ोन में ही कर पाओगे, तो नॉर्मल यूसेज के लिए ठीक है। थोड़ा बहुत सोशल मीडिया ऐप्स यूज़ करनी हो, व्हाट्सएप वगैरह यूज़ करना हो, आपको बेनिफिट मिलेगा मूवीज़ देखते टाइम, क्योंकि कंटेंट वॉचिंग के लिए AMOLED Display के कलर्स आपको पता है कितने अच्छे होते हैं, काफ़ी वाइब्रेंट कलर्स देखने को मिल जाएंगे। तो मीडिया कंजम्पशन, मूवीज़ देखने के लिए ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसको आप कंसिडर कर सकते हो। ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको इसमें कुछ खास नहीं मिलेगा, इन्फिनिक्स का फ़ोन है और थोड़े बहुत बग्स आपको देखने को मिलेंगे, बट उसका भी सॉल्यूशन है। थोड़ा सा बजट अगर आप बढ़ा लो तो almost same processor MediaTek Helio G eighty five, G eighty eight है इसमें इन्फिनिक्स में, ऐसा ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो मोटोरोला जी थर्टी वन में जी एटी फाइव मिल जाएगा प्रोसेसर, डिस्प्ले भी फुल एच डी प्लस है और AMOLED Display मिल जाती है। यहाँ पे आपको जो यूज़र इंटरफेस मिल रहा है वो क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड है। मोटोरोला के फ़ोन्स में ऐसे ज़्यादा बग्स देखने को नहीं मिलते हैं, क्लीन सा यूज़र इंटरफेस है और बढ़िया आपको मतलब नॉर्मल यूसेज के लिए ये एक बढ़िया परफॉर्मेंस आपको दे देगा। ऐसा आप ज़्यादा रिग्रेट नहीं करोगे। और वीडियोस देखने के लिए ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। चार जी बी रैम के साथ ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये का है, साढ़े सात सौ रुपये का कैशबैक इस फोन पे भी है, तो दस हज़ार सात सौ पचास का ही पड़ जाएगा। अब कुछ एक दो सवाल ले लेते हैं क्योंकि वो इसी प्राइस सेगमेंट से रिलेटेड है। तुषार भाई पूछ रहे हैं Redmi Note 11 और Redmi Note 10s में से कौन सा फ़ोन सही रहेगा? दोनों ऑलमोस्ट सेम रेंज के है, प्रायोरिटी इनकी कैमरा और परफॉर्मेंस है। परफॉर्मेंस तो आपको यार Redmi Note 11 में स्लाइटली बेटर मिल जाएगी। ई वन दो जो प्रोसेसर है Redmi Note 10s में, MediaTek Helio G ninety five वो बेटर है। लेकिन मैंने दो तीन महीने पहले कुछ सेल आई थी, उसमें Redmi Note 10s आप में से कुछ भाइयों को रिकमेंड कर दिया था और उसमें सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इश्यूज बहुत ज़्यादा है, बग्स काफ़ी सारे हैं, फ़ोन थोड़ा लैग कर रहा है। तो ये Xiaomi के फ़ोन्स पे धीरे धीरे मेरा भरोसा कम होता जा रहा है, इसीलिए थोड़े से सैमसंग के फ़ोन्स आजकल रिकमेंड कर देता हूँ और बदले में आपकी गालियाँ भी खा लेता हूँ, बट कोई बात नहीं, चलता है। Redmi Note 11 से अच्छा मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Moto G52 अभी लॉन्च हुआ है, वो बेटर रहेगा, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का पड़ जाएगा कैशबैक के बाद four G B RAM model. Processor same है रेडमी नोट 11 की तरह स्नैपड्रैगन 680, लेकिन Xiaomi का फ़ोन है रेडमी नोट 11 तो उसमें आपको MIUI मिलता है, उससे बेटर आपको क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाएगा मोटो जी फिफ्टी टू में। तो ओवरऑल मैं आपको मोटो जी फिफ्टी टू रिकमेंड करूँगा। अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको Xiaomi का फ़ोन पसंद है, तो रेडमी नोट 11 की जगह पोको एम फोर प्रो का जो फोर जी मॉडल है AMOLED Display के साथ, उसको कंसिडर कर लो। मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी सिक्स मिलता है, जो जी नाइन्टी सिक्स बेसिकली बेटर है स्नैपड्रैगन सिक्स एटी से, तो आप पोको एम फोर प्रो को भी देख सकते हो। अच्छा, Camera तीनों ही फ़ोन्स के कुछ खास नहीं है। पोको एम फोर प्रो का मैंने करा भी था Camera टेस्ट, सैमसंग की तारीफ करते हैं दोबारा, Camera अच्छा चाहिए तो सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री का Camera बेटर है, बट वहाँ पे डिस्प्ले आपको टी एफ टी मिलेगी, प्रोसेसर अच्छा मिल जाएगा सैमसंग में, और यूज़र इंटरफेस तो खैर है ही बढ़िया। एक चीज़ आपको बता देता हूँ, मैं सैमसंग की तारीफ तो करता हूँ, मैं सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री यूज़ कर रहा हूँ बिकॉज उसका रिव्यू करना है कुछ टाइम में, तो उसमें एक बग था, फिंगरप्रिंट स्कैनर ना जब फ़ोन ऐसी आइडल पड़ा होता है बेड पे तो अपने आप ना वो रिकॉग्नाइज कर रहा था, और फ़ोन चाहे अनलॉक ना करो तब भी अपने आप रिकॉग्नाइज कर रहा था। अभी रिसेंटली सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री में अपडेट आ गया है और वो इशू अब फिक्स हो गया है। तो सैमसंग एक ऐसा ब्रांड है जो अच्छा यूज़र इंटरफेस देता है, ऐसा ज़्यादा बग्स नहीं होते, और जो बग्स होते हैं उसे अपडेट देके फिक्स कर देता है। तो इस वजह से मैं थोड़ा सा रिकमेंड आपको वो ज़्यादा कर देता हूँ। स्टिल चॉइस आपकी है, पैसे आपके, जो ठीक लगे वो आप ले सकते हो। Camera बढ़िया मिल जाएगा, परफॉर्मेंस और यूज़र इंटरफेस आपको सैमसंग में बढ़िया मिल जाएगी। बट हाँ, मूवीज़ वगैरह देखनी है, AMOLED Display चाहिए तो आप फिर मोटो जी फिफ्टी टू मेरी नज़र में ओवरऑल एक बेटर ऑप्शन बन जाता है। Camera जी फिफ्टी टू का एज सच कुछ खास तो नहीं है, लेकिन मुझे कमेंट्स में बताना क्या आपको मोटो जी फिफ्टी टू का camera comparison Samsung F twenty three से देखना है। अगर बोलोगे तो ही करूंगा, अदरवाइज हम कुछ और कर लेंगे। अब काफ़ी सारे सवाल ये भी आते हैं कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड एक ओवरऑल अच्छा फ़ोन बता दो। तो यहाँ पे मैंने दो फ़ोन्स पिक करे हैं। एक है Realme nine S E का five G model Snapdragon seven seventy eight के साथ जो आता है, full H D plus I P S display मिलती है, लेकिन रिफ्रेश रेट यहाँ पे आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का मिल जाएगा। मेन रीज़न इस फोन को रिकमेंड करना है क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट है, तो गेमिंग परफॉर्मेंस आप गेमिंग परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिल जाएगी इस फोन से, इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ। लेकिन इस प्राइस सेगमेंट में आप AMOLED Display एक्सपेक्ट करते हो और Realme G T Master Edition अब नाइनटीन ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का मिलता है नहीं, तो मोटो जी सेवेंटी वन मैं आपको रिकमेंड कर दूंगा जिसमें स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव है, तो गेमिंग परफॉर्मेंस आपको उतनी बढ़िया नहीं मिलेगी जितनी Realme nine five G S E में है, लेकिन ठीक ठाक गेमिंग आप कर सकते हो। और इसमें AMOLED Display है, हाई रिफ्रेश रेट नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले है, close to stock Android user interface है, तो वो भी बढ़िया रहेगा आपके लिए। और काफ़ी भाई कंफ्यूज्ड है, मोटो एज ट्वेंटी फ्यूजन उन्नीस हज़ार पाँच सौ का मिल रहा है सेल में। मेरे according Moto G seventy one overall एक बेटर फोन है, इसमें प्रोसेसर बेटर मिल जाता है, तो आप मोटो एज ट्वेंटी फ्यूजन को इग्नोर कर दो। Camera वैसे भी कुछ खास नहीं है, camera Realme nine S E Moto G seventy one का भी कुछ खास नहीं है। और अगला सवाल जो है वो इसी से रिलेटेड है, चंदन भाई का सवाल है कि बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज में इनको एक बेस्ट Camera फ़ोन चाहिए।
तो चंदन भाई, मैं इस टाइम पे सैमसंग एम फिफ्टी थ्री टेस्ट कर रहा हूँ, इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो ट्वेंटी एट्थ को मैं अपलोड कर दूंगा, तो उसमें आप Camera सैम्पल्स देख लेना। फिलहाल मुझे Camera अच्छा लग रहा है, लेकिन आपको जिस भी फ़ोन के साथ Camera कंपैरिजन देखना है आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और इस फ़ोन का प्राइस भी तेईस चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास ही है, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हो। बाकी इसी रेंज में स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट के साथ सैमसंग एम फिफ्टी टू भी मिलता है, जिसका Camera तो अच्छा है लेकिन यूज़र इंटरफेस को सैमसंग ने अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं कर रखा, तो वो फ़ोन मैं आपको फिलहाल रिकमेंड नहीं करूंगा। एम फिफ्टी थ्री का आप वेट कर लो। गाइस, इसी प्राइस सेगमेंट में एक फ़ोन और है जो लॉन्च तो कुछ टाइम पहले थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का हुआ था, लेकिन ऑफलाइन में वो फ़ोन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से भी कम में मिल रहा है। और अगर आपका कुछ तेईस चौबीस हज़ार रुपये का बजट है तो Instagram पे मेरी स्टोरी चेक कर लेना, because offline में वो एक डीलर दे रहे हैं जो मुझे जानते हैं, मेरे नोन में है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं बताता हूँ तो कुछ भाइयों को लगता है कि मैं बेकार में एक ऑफलाइन स्टोर का प्रमोशन करूँ, तो नहीं करते प्रमोशन। अगर आपको तेईस चौबीस हज़ार में आप सोच रहे हो कोई फ़ोन लेने का तो Instagram स्टोरी चेक कर लेना, अदरवाइज आप इग्नोर कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मिस्टर एंड मिसेस आहूजा ने पूछा है, ये पूछ रहे हैं कि Samsung S twenty F E five G कैसा रहेगा as compare to Samsung A fifty two S और iPhone S E twenty twenty. वैसे तो तीनों ही फ़ोन्स के Camera बहुत अच्छे हैं, लेकिन इन तीनों में से सबसे बेस्ट Camera आपको मिलेगा Samsung S twenty F E five G में। और अमेजोन पे इस टाइम पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी है, थर्टी सेवन थाउजेंड का ये phone, two thousand rupees coupon discount है तो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाएगा। और, um, फेडरल बैंक का अगर क्रेडिट कार्ड है तो पंद्रह सौ रुपये का और कैशबैक भी मिल जाएगा। तो S twenty F E five G एक बेस्ट Camera फ़ोन है थर्टी से फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट में। इसको आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। जो भाई इस फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं वो बहुत खुश भी हैं। कमेंट्स और Instagram पे बताते रहते हो आप मुझे और मैं देखता हूँ आपके कमेंट्स। अब्दुल भाई पूछ रहे हैं कि iPhone 13 मिनी के बारे में मेरा क्या ओपिनियन है और should I buy iPhone 12। iPhone 13 mini यार एक बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, एज सच उसमें कुछ आपको प्रॉब्लम्स नहीं है, ओलेड डिस्प्ले मिल जाती है, स्क्रीन साइज थोड़ा सा छोटा है और बैटरी बैकअप बुरा नहीं है, अबव एवरेज है, एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा अगर नॉर्मल यूजेज है। बहुत ज़्यादा गेमिंग करते हो तो हाँ बैटरी बैकअप आपको उस फ़ोन का ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। आ, मुझे अगर बाय करना होता तो मैं iPhone 12 बाय कर लेता, because थोड़ा सा स्क्रीन साइज़ बड़ी मिल जाती है और दोनों में ही ओलेड डिस्प्ले मिल जाती है। जहाँ तक रही बात प्रोसेसर की तो ए फोर्टीन मिलता है iPhone 12 में और ए फिफ्टीन iPhone 13 मिनी में। नॉर्मल यूजेज में गेमिंग करते टाइम ऐसा ज़्यादा डिफरेंस आप नोटिस नहीं कर पाओगे। तो iPhone 12 Flipkart की सेल में फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का है, फोर थाउजेंड रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट है बैंक ऑफर है इस पर, तो फिफ्टी थ्री थाउजेंड का पड़ जाएगा सिक्सटी फोर जी बी मॉडल और काफ़ी अच्छी डील है, आप इसे कंसिडर कर सकते हो। गाइस एक चीज़ और बता दूं, मेरे को काफ़ी टाइम से एक सवाल आ रहा है कि iPhone 13 का प्राइस ड्रॉप कब होगा और क्या अभी iPhone 13 परचेज करना सही होगा या वेट कर ले। लेट से अभी जो आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो वो बढ़िया चल रहा है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अक्टूबर तक वेट कर लो। अक्टूबर में फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज में iPhone 13 पे आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिल सकता है, मतलब टेन थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड iPhone 13 का प्राइस कम हो सकता है, तो आप वेट कर सकते हो।
सस्ते में मिल जाएगा, बस कितने तीन चार महीने की बात है। तो गाइज़ ये थे आपके कुछ क्वेश्चंस जो मैंने पिक करे। अगर कोई और सवाल हो तो नीचे कमेंट्स में पूछ लो या फिर Instagram पे भी मैसेज कर सकते हो। इसके अलावा पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये की रेंज में कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने पिक नहीं करे, जैसे Oppo Reno seven twenty six thousand rupees का मिल रहा है। कुछ खास नहीं है फ़ोन में, दम नहीं है, बड़ा एवरेज सा फ़ोन है, Camera भी अच्छा नहीं है, इग्नोर कर देना। सैमसंग एम फिफ्टी थ्री का वेट कर लो, अगर सैमसंग ने सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन पे ध्यान दिया होगा तो वो एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाएगा, because M fifty to में कुछ बग्स थे, फिर ए फिफ्टी टू एस बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, उसमें कोई बग्स नहीं है। Let's see कि एम फिफ्टी थ्री कैसा परफॉर्म करेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार, और वीडियो को लाइक भी कर दो। ज़्यादा पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then you guys have a great day.